Hello student, this is Ashutosh Singh and I welcome you all on Step Up Academy. तो स्टूडेंट आज हम लोग क्या करने वाले हैं, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं, आज हम लोग हमारा जो NCERT का exercise 1.3 है उसको डिस्कस करेंगे, है ना। हम लोग सबसेट तक पढ़ चुके थे पूरा, उसके बाद हम लोग इंटरवल का भी कंसेप्ट डिस्कस कर लिए थे, और आज के क्लास में हमारा ये Lecture नंबर 7 होने वाला है आज। तो आज के क्लास में हम लोग का जो NCERT बुक है उसमें जो Exercise 1.3 है, 1.3 है वो करने वाले हैं। अब सर ये ओल्ड NCERT या न्यू NCERT के अकॉर्डिंग, तो बच्चों ये चाहे ओल्ड हो या न्यू हो दोनों के अकॉर्डिंग करने वाले हैं। हाँ, जो हमारा ओल्ड NCERT बुक है उसमें जो क्वेश्चन नंबर 5 है न्यू वाले में नहीं है, तो मैं यहाँ जितने भी क्वेश्चंस करवाऊंगा वो न्यू NCERT के अकॉर्डिंग करवाऊंगा, ठीक है। चलो हाँ, अब रही बात सर कौन सा क्वेश्चन करना है कौन सा नहीं करना है, तो बच्चों मैं आपको सिलेबस ओवरव्यू में पूरा डिस्कस करके बता दिया हूँ। अगर आपके पास ओल्ड NCERT है तो मैं बता दिया हूँ, जैसे यहाँ Exercise 1.3 है तो इसके 5 नंबर जो सवाल होंगे आपको वो नहीं करना है, बाकी सारे करने हैं, ठीक है। और न्यू NCERT बुक है तो कोई दिक्कत है ही नहीं। तो देखो फर्स्ट नंबर सवाल है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत हमारा ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला, मेरे ख्याल से ये आधे घंटे में कंप्लीट हो जाएगा पूरा, आधे घंटे में मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, है ना। चलो तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा पढ़ो पहला क्वेश्चन, मैं जरा इंक वगैरह ले लूँ। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, अच्छा ऐसा तो नहीं कि आपको स्कूल में होमवर्क मिला है और आप मेरा वीडियो देख के सॉल्यूशन करके जा रहे हो, ऐसा तो नहीं है? नहीं सर, आपका ही मतलब होमवर्क है वही कर रहे हैं, वेरी गुड। तो देखो क्या लिखा हुआ, make the correct statement by filling the symbol. Okay, ये क्या का सिंबल है बच्चों? ये सर, सर किसका सिंबल है ये? सर ये है सिंबल सबसेट का। ये किसका सिंबल है? सबसेट का, है ना, सबसेट का सिंबल है। और ये क्या है? नॉट सबसेट का। ये क्या का सिंबल है? <clears throat> सॉरी, नॉट सबसेट का। बस ये देखना है पहला वाला इसका सबसेट है कि नहीं। कैसे चेक करते हैं? इसका एवरी एलिमेंट इसमें होना चाहिए, 2 3 4 है, इसमें है 2 3 4, हाँ है, तो ये सबसेट हो जाएगा, है ना। चलो इसमें ए बी सी है, इसमें है क्या ए बी सी? सर नहीं है, तो ये वाला सेट इसका सबसेट होगा? नहीं होगा, तो सबसेट नहीं है, क्रॉस लगा दो, कट लगा दो। अब थर्ड वाला देखो तो एक्स, अच्छा ये किस फॉर्मेट में लिखा हुआ है, ये कमेंट करके मुझे बताइए तो ये कौन से फॉर्म में है, सेट बिल्डर फॉर्म में है या रोस्टर फॉर्म में है? तो क्या एक्स जो ये सेट है इसका एलिमेंट एक्स है और एक्स की प्रॉपर्टी लिखा हुआ है is a, is students of, is a नहीं होगा, है ना, is students of class 11 of your school, है ना, ठीक है। अब ये क्या लिखा हुआ है, X is student of your school, तो बताओ ये होगा सबसेट होगा कि नहीं होगा, बोलिए। मेरे जैसे आप हमारे स्कूल में क्लास 11th का जो भी बच्चा है वो पूरे, अब जो स्कूल में स्टूडेंट है तो हमारा स्कूल के लिए क्लास 11 एक सबसेट का काम करेगा ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, ये सबसेट हो जाएगा। अब है फोर्थ नंबर क्या है, X such that X is a circle in the plane. Okay, अब एक प्लेन है, इस प्लेन में मान लो कोई बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं, अब एग्जैक्ट ये सर्कल नहीं बन रहा होगा, है ना। अब इस प्लेन में बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं, इनफाइनाइट, मतलब ये जो है ना ऑल सर्कल का एक सेट है।
और ये क्या X such that X is a circle in the same plane with radius 1 unit. तो जानते हो ये उल्टा दे दिया, अगर यही चीज इस साइड होता, मतलब ये सेट ऑफ सर्कल होता सेम प्लेन में विथ रेडियस 1, यही इस साइड होता और ये इस साइड होता तो सबसेट होता। मतलब ये जो चीज है ना, ये जो लिखा हुआ है ये इसका सबसेट है, ऑब्वियसली है, क्योंकि ये तो फिक्स है ना, ये एक ऐसा सर्कल का सेट है जिसका रेडियस सिर्फ 1 हो, लेकिन ये क्या है, ऑल सर्कल का है, तो ये तो सबसेट नहीं है, ये तो सबसेट नहीं है। अगर उल्टा होता ना, ये चीज इधर होता और ये चीज इधर होता, मतलब सर क्या चीज किधर होता, ये सर्कल विथ रेडियस 1 वाला सबसेट है इसका, ये इसका सबसेट नहीं है, ठीक है सर। नाउ, अ, अब अगला क्या कर रहा है, X such that X is a triangle in the plane, okay, और नेक्स्ट है X such that X is a rectangle, और कभी नहीं हो सकता, ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल इसका सबसेट होगा, रेक्टेंगल का नहीं होगा, तो ये भी नहीं होगा। ए, अब नेक्स्ट देखिए, X such that X is an equilateral triangle in the plane, okay, ये किसका सेट है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का, ठीक है, और ये किसका सेट है, set in the same triangle in the same plane, ये क्या है, एक ट्रायंगल है, ये सारे ट्रायंगल का एक सेट है, और ये क्या है, एन इक्विलेटरल ट्रायंगल, मतलब ये कोई भी ट्रायंगल हो सकता है, इक्विलेटरल, आइसोसेलेस कोई भी हो सकता है, और ये इक्विलेटरल है तो ये तो सबसेट है। नेक्स्ट क्या है, X such that X is an even number, X क्या है, इवन नेचुरल नंबर का सेट है, ये क्या है, एक कोई इवन नेचुरल नंबर होगा, एन इवन नेचुरल नंबर, और ये क्या चीज़ है, इंटीजर। तो बताओ इंटीजर क्या होता है, minus negative number, positive number, सारे नंबर्स क्या होते हैं जो फ्रैक्शन में ना हो इंटीजर होते हैं, उसके अंदर ये इवन नंबर आएगा ना, इवन नेचुरल नंबर आएगा, तो हम कह सकते हैं क्या ये सबसेट है, ऑब्वियसली कह सकते हैं। बोलो कोई दिक्कत, कोई दर्द, कोई तकलीफ, नो सर, क्लियर हुआ। तो इसमें मैं आपको एक काम करता हूँ, इसको रफ कर देता हूँ, आपको लिखना क्या है, है ना। चलो अब आप क्या करो, इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलिए समझ में आ गया, बहुत इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले तो पहला वाला क्या हो गया, 2 3 4, इसमें भी ये सबसेट हो गया, ए बी सी इसमें है, इसमें नहीं है, तो ये सबसेट नहीं होगा। स्टूडेंट्स क्लास 11th का जो स्टूडेंट है वो स्कूल का भी स्टूडेंट होगा, मतलब सबसेट है, स्कूल के ऑल स्टूडेंट का ये क्लास 11th का जो स्टूडेंट है वो सबसेट होगा। अगला क्या है, सर्कल इन द प्लेन है, और ये क्या है, सर्कल, सारे circle in the plane but radius 1 है। यही चीज उल्टा होता तो बच्चों सबसेट होता, मतलब ये वाला चीज इसका सबसेट है, ना कि ये इसका सबसेट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या कह रहा है, ट्रायंगल इन अ प्लेन, और ये कह रहा है रेक्टेंगल, कभी नहीं हो सकता, ये रेक्टेंगल का सेट है, ये ट्रायंगल का सेट है, तो कहां से होता। हाँ अगर ऐसा होता ना, X is a polygon, polygon होता तो कह देते, पॉलीगन मतलब उसमें ट्रायंगल भी आ जाता है, रेक्टेंगल भी आ जाता है, पेंटागन भी आ जाता है, हेक्सागोन भी आ जाता, सब आ जाता। अब अगला क्या कह रहा है, X that X is an equilateral triangle in the plane, okay, और नेक्स्ट क्या है, triangle in the same plane. बताइए इक्विलेटरल ट्रायंगल और ये ट्रायंगल है, तो ये तो सारे ट्रायंगल को डिनोट कर रहा है ना, आइसोसेलेस, इक्विलेटरल, राइट एंगल सबको, तो ये सबसेट होगा। नेक्स्ट क्या है, ये इवन नेचुरल नंबर है और ये इंटीजर है, तो इंटीजर का ये सबसेट होता है इवन नेचुरल नंबर, तो ये सबसेट हो जाएगा। आया समझ में? चलो सेकंड पे चलते हैं।
सेकंड वाला क्या कह रहा है, एग्जामिन वेदर द फॉलोइंग, अच्छा ये true false, same true false. देखो पहला वाला ये कह रहा है सबसेट नहीं है। फर्स्ट वाला देखिए तो क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट वाला जो है ना वो लिखा हुआ है ये चीज, क्या चीज सर, ये लिखा हुआ है, ये आपको डार्क करके मैं बता देता हूँ, ऐसा लिखा हुआ है। ये ट्रू है या फॉल्स है बताइए, ये ट्रू है या फिर फॉल्स है, बोलो कमेंट करके। सर क्या बोलूं कमेंट करके, ये बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है, बताओ तो जरा। ए बी इसका सबसेट है, अच्छा देखो इस सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट है वो इसमें है, ऑब्वियसली कुछ एक्स्ट्रा ही है, है ना, तो हम बोलेंगे, और ये कह रहा है सबसेट नहीं है, बुक वाले झूठ बोल रहे हैं, तो ये फॉल्स, ये क्या है, फॉल्स है, ठीक है। नेक्स्ट है ए ई, और ये सेट क्या है, ए ई इज द सब <coughs> क्या कह रहा है, A E is the subset of X such that X, मतलब एक्स क्या है, is a vowel in the English alphabet. English alphabet के वॉवेल का ये क्या है, वॉवेल का मतलब इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर हमारा ए ई आई ओ और यू आएगा, बोलो आएगा ना। तो ये सबसेट है किसका, ये सबसेट है, ए ई इसका सबसेट है या नहीं है, ऑब्वियसली है सर, और वो भी कह रहा है, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, this is what, this is true, ये ट्रू हो जाएगा, है ना, ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहा है, one two three is the subset of one, ये तो फॉल्स है, ये तो झूठ बोल रहा है, ये क्या बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, ये ट्रू बोल रहा था, ये झूठ बोल रहा है ना, देखो तो वन टू थ्री है, इसमें वन टू थ्री नहीं है, ये तो झूठ बोल रहा है, इसको क्या बोल देंगे, फॉल्स। ये कह रहा है सबसेट है, झूठ बोल रहा है भाई तू। ये बताओ सबसेट है, एक सेट ए है और एक सेट है जिसमें ए बी सी है, बताओ ये सेट है इसका, बिल्कुल ऑब्वियसली ये ट्रू है, ये क्या हो गया, ट्रू हो गया। अगला बताओ, हाँ इसमें आएगा मजा, इसमें आने वाला है मजा, इसमें बताओ क्या ये ए सेट इसमें बिलोंग करता है, तो सेट के लिए हम लोग बिलोंग यूज नहीं करते हैं, बिलोंग्स टू एलिमेंट के लिए यूज करते हैं। अगर ऐसा होता ना, A belongs to A B C, अगर ऐसा होता तो हम कहते हैं ये ट्रू है, लेकिन ये ऐसा लिख दिया है तो ये फॉल्स हो जाएगा, है ना। सेट बिलोंग कर, सेट सबसेट होता है, सेट सबसेट होता है किसी दूसरे सेट का, सेट बिलोंग नहीं करता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। सब बताया हूं अच्छे से, है ना, लेक्चर सिक्स फाइव में सब करवाया हूं, है ना। अगला क्या कह रहा है सिक्स फाइव में, ठीक है देखते हैं। X such that X is an even natural number less than six, okay, even natural number less than six, तो even natural number, natural number कह रहा है ना, तो जीरो से तो टू से ले लो, टू हो जाएगा इसमें और फोर हो जाएगा सिक्स, ठीक है। और ये कह रहा है even natural number which divide thirty six, तो इसमें क्या थर्टी सिक्स को कौन कौन डिवाइड मारता है बताओ। तो हम ये एक सेट ये है जिसमें क्या क्या है, टू और फोर है, क्यों है sir two four, even natural number है, लेस देन क्या है सिक्स है। और ये क्या चीज है, ये है natural number which divide thirty six, तो इसमें बताओ क्या क्या हो सकता है, थर्टी सिक्स को क्या क्या डिवाइड मार सकता है, वो सर वन मारेगा, अच्छा नेचुरल नंबर है तो जीरो मत ले, निगेटिव मत लेना, वन होगा, टू होगा, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, हाँ फाइव हो सकता है, नहीं सिक्स हो सकता है, एट नाइन, नाइन हो सकता है, और ट्वेल्व है ना, और क्या हो सकता है बताइए, ट्वेल्व हो सकता है, बारह और अठारह हो सकता है, एटीन हो सकता है, और डायरेक्ट फिर क्या होगा, थर्टी सिक्स होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? होगा ना, ये थर्टी सिक्स हो गया, ठीक है। तो टू फोर है, ऑब्वियसली है, तो ये सबसेट होगा, तो this is what, this is true. आया समझ में, क्लियर हुआ? तो पहला वाला क्यों हो गया फॉल्स, तो ये कह रहा था सबसेट नहीं है, जबकि सबसेट है। दूसरा वाला ट्रू होगा, ये ऑल वॉवेल्स हैं और ये ए ई है। तीसरा वाला वन टू थ्री है, इसमें वन टू थ्री नहीं है और ये कह रहा है सबसेट है, तो ये फॉल्स हो जाएगा। चौथा वाला सबसेट तो होगा ही। फिफ्थ वाला क्या कह रहा है, बिलोंग्स टू, जबकि सेट के लिए बिलोंग टू यूज नहीं करते बच्चों, किसके लिए यूज करते हैं, एलिमेंट्स के लिए, तो ये तो सेट के लिए बिलोंग टू यूज कर लिया, फॉल्स करेंगे, और ये हमारा सबसेट तो है, ये भी क्या हो गया, ट्रू हो गया। आई बात समझ में? तो दो क्वेश्चन खत्म। थर्ड पे चलो, चलो थर्ड पे चलते हैं। हम्म, चलो क्वेश्चन नंबर अब थर्ड करते हैं। थर्ड में देखिए क्या लिखा हुआ है, इजी क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। इस ऐसा क्वेश्चन मैं करवाया हूं आपको, कहां पे करवाया है सर, क्लास नंबर फिफ्थ में मैं करवाया हूं, जब सबसेट पढ़ा रहा था, है ना। तो ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है, एक सेट है, एक सेट ए है। अब इसमें क्या, इसमें कितने एलिमेंट है बताओ तो जरा, one two three four five है क्या? नहीं, वन टू, इसको एक एलिमेंट कंसिडर करेंगे, थ्री और एक फोर, है ना, इसमें चार एलिमेंट हो गया। अब यहाँ पे पहला वाला कह रहा है, अच्छा इसके पीछे अगर इनकरेक्ट होगा तो रीजन भी बताना है, क्या लिखा हुआ है, incorrect and and why, reason भी बताना है। तो फर्स्ट वाला देखो तो जरा, थ्री फोर एक सेट बन गया, है ना। क्या ये सबसेट है ए का, ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है बताओ। तो ये बच्चों ये इनकरेक्ट हो जाएगा, ये क्या है, दिस इज इनकरेक्ट. अब देखो बता रहा हूं क्यों, दिस इज इनकरेक्ट, ये क्या होगा, इनकरेक्ट होगा। अब सर क्यों होगा, तो देखो बिकॉज, देखो कारण भी बताना है अपने को, बिकॉज देखो इस सेट के अंदर थ्री बिलोंग कर रहा है। सबसेट कब होता है, अगर मैं कह रहा हूं ये जो सेट है ये ए का सबसेट है, इसका मतलब इसके अंदर जितने भी एलिमेंट है वो ए का भी सेट हो, ए का भी एलिमेंट होना चाहिए। बिकॉज जैसे थ्री है बिलोंग कर रहा है किसमें, बिलोंग्स टू दिस थ्री फोर, है ना, बट बट जो थ्री है वो बिलोंग कर, बिलोंग कर रहा है क्या ए में, नहीं कर रहा है। फिर कहोगे सर है तो बच्चों वो थ्री इस सेट के अंदर, इस करली ब्रैकेट के अंदर ये पूरा एक एलिमेंट है, थ्री एग्जैक्ट एक एलिमेंट का काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये पूरा होगा, ये पूरा है एक एलिमेंट है ना, ऐसा है, समझ में आया। तो थ्री फोर ये सबसेट नहीं है इसका, समझ में, या फिर हम सेम कंडीशन फोर के लिए भी लगा सकते हैं ना, और ऐसे भी कर सकते हैं कि three four is an element of A not subset of A, है ना। अगर हम ऑल्सो ऐसे भी लिख सकते हो आप, ऑल्सो ये जो थ्री फोर एक सेट है is an, is an element, क्या है ये, एलिमेंट है, is an element of A, ये एक एलिमेंट है, not a subset of A, not a subset of A. आई बात समझ में? क्लियर? क्लियर। चलो सेकेंड नंबर में आते हैं। सेकेंड नंबर देखो तो एलिमेंट के लिए बिलोंग का साइन हो सकता है, तो बताओ ये ट्रू है या फॉल्स है? तो अभी मैंने लिखा कि ये जो चीज़ है क्या है, एक एलिमेंट है। तो अगर मैंने एलिमेंट कह दिया तो मैं ऊपर ही आपको हिंट कर दिया हूं, इज एंड नॉट, क्या हिंट कर दिया हूं सर, ये इसका एलिमेंट है, तो ये क्या है, दिस इज करेक्ट। ये क्या है बच्चा, दिस इज करेक्ट। आया या गया? सर आ गया। क्लियर? चलो थर्ड पे आ जाओ, थर्ड पे आ जाओ। थर्ड नंबर क्या कह रहा है? थर्ड नंबर देखो ये करेक्ट होगा, क्यों होगा बताऊं? देखो थ्री और फोर ये एक सेट है, है ना, और ये सबसेट है क्या ए का? बिल्कुल है। क्यों है बिल्कुल है? क्योंकि अगर देखो आप, एक मिनट मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से बनाऊं, रुको, है ना, ये वाला ब्रैकेट जानते हो बचपन से मुझे दिक्कत जाती है बनाने में, है ना, चलो टेढ़ा मेढ़ा होना चाहिए, है ना। ये क्या सबसेट है? तो हम बोलेंगे यस है। क्यों है ये, दिस इज करेक्ट क्यों? क्योंकि ये जो सेट है देखो ये बाहर वाला जो आपको ब्रैकेट दिख रहा है इसके वजह से ये सेट बन रहा है, तो इसमें बिलोंग कर रहा है कौन, थ्री फोर, ये थ्री फोर एक सेट, ये बिलोंग कर रहा है ये वाला चीज है ना, इस बड़े वाले डब्बे में ये छोटे वाला डब्बा बिलोंग कर रहा है, और ये छोटा वाला जो डब्बा है वो सेट ए में भी तो है, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं, यस दिस इज करेक्ट। ये क्या हो जाएगा बच्चे, दिस इज करेक्ट। ये क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आया समझ में? चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका, लो तो जल्दी से, बढ़वा गए, स्क्रीनशॉट ले लिए। चलो अब क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ आ जाएगा क्या? फोर में क्या, अरे यार फोर तो बहुत ईजी है, फोर तो सर बहुत ईजी है। फोर वन बिलोंग कर रहा है सेट ए में, देखो जरा सेट ए में वन है, हाँ है, तो ये क्या हो जाएगा, this is correct. This is what, this is correct. ये क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? चलो अब पांच पे चलते हैं ना, फाइव पे चलते हैं अब। चलिए फोर तक हो गया। फाइव नंबर, फाइव नंबर में क्या है, फाइव वाला तो बहुत ईजी है, बताओ वो सबसेट होगा वन होगा क्या? चलो एक पेज ले लेते हैं हम लोग, देख लेते हैं है कि नहीं, क्या ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो हम लिखेंगे this is incorrect, this is incorrect. अच्छा अब अगर ये इनकरेक्ट है तो क्यों है, कारण बताना है। Because, because one belongs to A है, है ना, and, and any element, any element of a set, any element अगर ये बिलोंग कर रहा है तो उसका एलिमेंट है, ये अगर वन में ए में, वन ए में बिलोंग कर रहा है तो उसका एलिमेंट है। And any element can, can not be, क्या लिख देंगे, can not be a subset of a set, है ना, ऑफ अ सेट। क्लियर हुआ? बोलो हाँ या ना, बोल दो सर, कैसे बोले, कमेंट कर दो, ठीक है। और ऐसे भी बताओ ना, ये सबसेट है तो इसका मतलब इधर भी सेट इधर भी set, L H S R H S set, तो वो तो राइट साइड में तो सेट है, वन सेट है, अगर सेट होता तो उसको करली ब्रैकेट में लिखना चाहिए था, नहीं वो तो एलिमेंट है। चलो अब जरा क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लें। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है वन टू फाइव बिलोंग कर रहा है, हाँ ये तो सबसेट है, है ना। क्या ये सेट है, ये ट्रू है या फॉल्स है बताओ? क्या वन टू फाइव सबसेट है ए का? तो यस दिस इज ट्रू, है ना, दिस इज This is true. ये क्या हो गया बच्चों, दिस इज ट्रू है, क्योंकि वन भी बिलोंग कर रहा है ए में, टू भी कर रहा है और फाइव भी कर रहा है। इसका हर एलिमेंट ए के का भी एलिमेंट है, तो ये ट्रू हो जाएगा, है ना। जब रॉन्ग होगा तब हम लोग अपन कन-, उसका वजह बताएंगे, वजह तुम हो, वजह उसका बताएंगे, है ना। अगला है, ये क्वेश्चन नंबर क्या था, ये वाला क्या था, क्वेश्चन नंबर सिक्स था ना, अब सेवन करते हैं। ये हो गया हमारा सिक्स, ये हो गया हमारा फाइव, अब सेवन में आ जाओ। सेवन कह रहा है वन टू और फाइव जो है, क्या ये बिलोंग कर रहा है, बिलोंग कर रहा है ए में? नहीं, ये तो सेट है ना, और ये क्या है, एक सेट है, ये सबसेट तो है लेकिन सेट नहीं ना, ये बिलोंग नहीं, ये एलिमेंट बिलोंग कर रहा है क्या इसमें? नहीं कर रहा, तो हम बोलेंगे this is, this is incorrect, ये क्या है, इनकरेक्ट है। अच्छा क्यों है, बोलो क्यों है, तो हम कहेंगे बिकॉज, बिकॉज वन तो बिलोंग कर रहा है ए में, टू तो बिलोंग कर रहा है ए में, फाइव भी कर रहा है ए में बिलोंग, बट, बट ये जो सेट है, बट वन, एक मिनट रुको, बट वन टू और फाइव ये एक सेट है, ये बिलोंग नहीं कर रहा है, ये बिलोंग नहीं कर रहा है, ठीक है, आई बात समझ में? बिल्कुल। चलो नेक्स्ट बढ़े, और ऐसे भी बच्चों आ, चलो उसको अगले में बता दूंगा उस चीज को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट है हमारा एट नंबर में वन टू थ्री, देखें जरा सबसेट है, क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन नंबर कौन सा, एट, वन टू और थ्री, वन टू थ्री, क्या ये सबसेट है ए का? देखो जरा क्वेश्चन नंबर एट ये कह रहा है ना, वन टू थ्री ए का सबसेट है, बताओ हो सकता है या नहीं हो सकता है? सर नहीं हो सकता है, क्यों पता है? This is incorrect, this is incorrect, है ना। अब क्यों है इनकरेक्ट, देखो अगर ये सेट इसका सबसेट है तो इसका एवरी एलिमेंट इसमें बिलोंग करना चाहिए, तो इसमें वन है, इसमें भी है, टू है, टू है, लेकिन इसमें ना इस एलिमेंट में इसमें थ्री है, बट सेट ए में देखो थ्री नहीं है। देखो सेट ए में थ्री है, तुम कहोगे सर है तो, बच्चों ये, ये पूरा एक ही एलिमेंट है, सेट थ्री में थ्री, सेट ए में थ्री नहीं है, थ्री फोर एक सेट है। सर क्या बोल दिए, सेट ए में थ्री नहीं है, सेट ए में थ्री फोर एक सेट है, क्या सब बोल रहे हो सर? देखो मैं ये कह रहा हूं आपसे कि सेट ए है ना, उसमें सिर्फ एक, एक एलिमेंट थ्री है नहीं है, उसका ये थ्री और फोर ये एक एलिमेंट है, ये एक अकेला एक एलिमेंट का काम कर रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। तो क्या रीजन देंगे, कैसे लिखेंगे बता रहा हूं। देखो incorrect because, because three doesn't belongs to, does not belong to A, बस ये रीजन दे दो, करेक्ट हो जाएगा। आया समझ में? बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलो हाँ, अगर मान लो ऐसा होता ना, देखो एक, एक बता रहा हूं, जैसे ये होता थ्री फोर ऐसे लिखा होता और यूं करके होता तो ये हम बोलते हैं एक सबसेट है, ऐसा रहता तो ट्रू होता ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आठ हो गया, नौ में आते हैं, नाइन यहीं बता दूं, चलो यहाँ बता देता हूँ, नाइन, नाइन बताओ क्या फाइव बिलोंग्स टू कर रहा है, नहीं, दिस इज इनकरेक्ट। ये क्या कर रहा है, ये क्या है, इनकरेक्ट है, लिख लो इनकरेक्ट, है ना, या नेक्स्ट स्लाइड पे बता दूं, चलो इसको पहले लिख लो, तो इसका पहले स्क्रीनशॉट तो ले ही लियो ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फिर आगे बता दूंगा। तीन तो बचा हुआ ही है ना, तीन तो है ही अपने पास, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, चलो लिख लिया ना, चलो इसका भी, इसको भी स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन कहाँ करूँ बताऊँ बच्चों, कहाँ बताऊँ, नेक्स्ट स्लाइड पे बता दूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए मैं क्या करूँ, यहाँ पे ले लेता हूँ। चलो देखो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन, अच्छा इसको ना मैं आराम आराम से इसलिए बताऊँ ताकि आपको समझा भी रहा हूँ, है ना, लिखने को तो मैं तुरंत तुरंत लिख देता है ना, मैं, मैं यहाँ सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ। नाइन्थ में क्या कर रहा है, five is a subset is an element of A, ऐसा सही है क्या, नाइन्थ नंबर ऐसा कह रहा है। देखो कुछ बच्चे इसको ना करेक्ट बोल रहे होंगे, क्यों जानते हो, तो बेटा फाइव सबसेट होता है ना कि एलिमेंट होता है। ये क्या है, एलिम, ये दिस इज इनकरेक्ट, ये क्या है, इनकरेक्ट है, दिस इज इनकरेक्ट है ना, ये क्या है, इनकरेक्ट है, बिकॉज, बिकॉज फाइव जो है is not an element, is not an element of A. Set A का ये कोई एलिमेंट कहाँ है, ये सेट ए का एलिमेंट थोड़ी ना है, तो फाइव क्या होगा, देखो फाइव सबसेट होता है, एफ दुनिया का जितना भी सेट है ना उसका सबसेट होता है फाइव, ना कि एलिमेंट होता है। एलिमेंट तभी होगा जब उस सेट के अंदर लिखा हुआ रहेगा, समझे जी सर। चलो क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं, टेन में क्या कह रहा है, टेन आप देखो ये करेक्ट हो जाएगा, ये तो करेक्ट है, ये तो करेक्ट है, है ना, ये सबसेट है तो ये तो करेक्ट है, दिस इज करेक्ट है ना, दिस इज करेक्ट। ये क्या हो जाएगा करेक्ट, बिकॉज, बिकॉज फाइव जो कि क्या है हमारा नल सेट है, नल सेट है, इज क्या होता है, इज क्या होता है subset of all set, is subset of all sets या एवरी sets लिख दो, subset of, is subset of every set, ठीक है, clear, is subset of every set, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या, देखो ये वाला चीज बताओ, क्या ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है, तो बेटा ये ना इनकरेक्ट होगा, क्यों होगा सर, देखो अगर सिर्फ फाइव होता ना जैसा टेन में है तो ये करेक्ट होगा, लेकिन अब ये एक सेट है, ये कोई नल सेट नहीं है, ये भी एक सेट है जिसमें एक एलिमेंट है जो कि फाइव है। अब ये फाइव, ये जो फाइव है एक एलिमेंट का काम कर रहा है, यहाँ ऐसे लिखा होगा तो वो एक सेट का काम कर रहा है। तो इलेवन में अगर हम आते हैं, इलेवन में आते हैं तो ये जो चीज़ लिखा हुआ है और क्या है, सबसेट लिखा हुआ है ना, एक लेट मी चेक, एक मिनट देखे ना, हाँ सबसेट ऑफ ए है, तो ये क्या है, this is incorrect, this is incorrect, ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, एक मिनट, दिस इज इनकरेक्ट। क्यों होगा? तो लिखेंगे यहाँ पे because, because phi belongs to, phi तो इसमें बिलोंग कर रहा है, किसमें सर, किसमें बिलोंग कर रहा है? फाई तो इसमें बिलोंग कर रहा है, बट, बट क्या फाई एलिमेंट है, क्या बिलोंग कर रहा है ए में? नहीं कर रहा। अगर करता तो ये भी तो करेक्ट होता, लेकिन देखो यहाँ पे ये इनकरेक्ट है, है ना। तो ये समझ में आया क्या? तो ये भी हो गया हमारा, है ना। तो फाई अकेला होता तो सबसेट होता, फाई एक सेट के अंदर है, करली ब्रैकेट के अंदर है, तो अभी एक सेट बन गया जो सिंगलेटन सेट बन गया, मतलब जिसमें एक एलिमेंट हो गया जो कि फाई है। ठीक है सर, फाई का तो मतलब नल होता है, फाई मतलब नल सेट को रिप्रेजेंट करता है, फाई एक सेट के अंदर है तो वो क्या हो गया, एक सिंगलेटन सेट हो गया। चलो अगले क्वेश्चन पे चले, तो रुक जाओ, वन बाय वन आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ भी ले लीजिए और फिर इसकी भी ले लीजिए, और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, write down all the subsets of the following set. Subset लिखना है, तो जैसे ये सेट है, है ना, इसको सेट ए मान लेते हैं, इसका सबसेट क्या क्या होगा, इसका सबसेट हो जाएगा बच्चों, एक तो फाइव होगा ही और एक यही हो जाएगा खुद, और कुछ हो सकता है क्या? और कुछ नहीं हो सकता है। दूसरा ले लो, ये तो पहला हो गया, दूसरा ऑल पॉसिबल सबसेट लिखने हैं। सेकेंड नंबर में आइए, सेकेंड नंबर इसको बी मान लीजिए, है ना। तो पहला इसका सबसेट क्या क्या होगा, इसके जो subsets हो सकते हैं, इसके जो subsets हो सकते हैं वो क्या हो सकते हैं, एक फाई तो खुद होगा ही होगा, एक हमारे पास ए होगा, है ना, याद रखना करली ब्रैकेट के अंदर लिखना है, एक हमारे पास बी होगा और एक हमारे पास ए और बी होगा। आई बात समझ में? वेरी गुड, ठीक है सर, खुद ब खुद समझ लेते हो और हम लोग को समझते समझ में आ गया। आई होप आप लोग को भी समझ में आ रहा होगा। आ रहा है ना? बताओ, इतने अच्छे से बता रहा हूँ, बताओ कितने अच्छे से बता रहा हूँ सर, खुद की तारीफ खुद कर रहे हैं और क्या। सी आपका टाइम है, कोई किसी का तारीफ करता है, इसीलिए खुद की क्या करो, सेल्फ डिपेंडेंट बनो, ठीक है। अब इसका सबसेट देखो, इसका सबसेट क्या होगा, इसके जो subsets होंगे, सबसे पहले तो सर फाई तो आंख बंद करके लिख दो बेटा, ऐसा मत लिख देना फिर गलत हो जाएगा, है ना, ऐसा मत लिख देना वो गड़बड़ हो जाएगा। नाउ देखो क्या क्या होगा इसमें, एक तो फाइव होगा, वन होगा, टू होगा, है ना, थ्री होगा, है ना, और क्या होगा, वन टू होगा, है ना, वन थ्री हो सकता है, बोलो ऑल पॉसिबल सबसेट, एलिमेंट इसी का यूज करना है ना, one two one three, two three हो सकता है क्या, बिल्कुल हो सकता है, वन टू थ्री हो सकता है क्या, बिल्कुल हो सकता है, बोलो आया या गया, आ गया। अच्छा इसमें कितने नंबर ऑफ सब, मैं आपको नंबर ऑफ सबसेट पढ़ाया हूँ, बताओ तो कितने होते हैं इसमें, देखो तो one two three four five six seven eight है ना, नंबर ऑफ सबसेट पढ़ाया और टू की पावर एन, और एन क्या होता है, नंबर ऑफ एलिमेंट। इसमें देखो एक दो और तीन एलिमेंट है, तो टू की पावर कितनी हो जाएगी, थ्री और एट, है ना। तो ऐसे चेक भी कर सकते हैं आपको, छूट तो नहीं रहा। फोर्थ में ये एक फाइव है, इसके सबसेट बताने हैं, उसके सबसेट क्या होंगे बताओ। एक फाइव है, इसको मैं क्या मान लूँ, ए बी सी डी मान लूँ, चलो डी मान लेता हूँ, डी एक फाइव है, इसका सबसेट क्या होगा बताओ तो जरा, इसका सबसेट क्या होगा, फाइव ही होगा, और क्या होगा, इसका सबसेट खुद फाइव होगा, है ना, और तो कुछ नहीं आ सकता।
सबसेट, इसका सबसेट क्या होगा? फाइव होगा। सर कैसे? अच्छा इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट बताओ, नंबर ऑफ डी बताओ। सर जीरो, एक भी एलिमेंट नहीं है, तो नंबर ऑफ सबसेट कितने हो सकते हैं? सर टू की पावर जीरो, तो ये टू की पावर जीरो तो वन होगा, तो वन देखो आ भी तो रहा है, एक ही सबसेट आ तो रहा है। क्लियर हो गया सबसेट। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। हम्म, क्वेश्चन नंबर फाइव में है write the following set as interval, interval के फॉर्म में लिखना है। तो फर्स्ट नंबर ये देखो क्या लिखा हुआ है, एक्स फर्स्ट है, किस फॉर्म में लिखा हुआ है, ये चारों सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा हुआ है। अब है एक्स है, एक्स बिलोंग्स टू आर और इसको इंटरवल में, तो देखो तो ये तो सिंपल है, पहला वाला हो जाएगा x belongs to minus four से सिक्स, माइनस फोर इंक्लूड है या एक्सक्लूड है? सर एक्सक्लूड है, तो ओपन और इधर क्लोज्ड। आई बात समझ में? जी सर। सेकेंड पे आओ, सेकेंड होगा x belongs to minus twelve से क्या जाएंगे, माइनस टेन तक आएंगे क्या? बहुत बढ़िया, आप लोग से आई होप हो गया होगा। ओपन ओपन क्योंकि इक्वल टू लगा ही नहीं है। थर्ड नंबर पे आइए, एक्स बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा, जीरो से सेवन, क्लोज्ड और ओपन, क्यों क्लोज्ड? यहाँ पे इक्वल टू का साइन है। फोर्थ में आ जाओ, फोर्थ नंबर में हम्म क्या होगा बताओ, ये तो सिंपल है, एक्स बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा, थ्री से फोर, क्लोज्ड क्लोज्ड। क्लियर चमक गया सर। क्लोज्ड कहाँ लगता है? इक्वल टू की जगह पे, जहाँ इक्वल टू नहीं होता वहां क्या लगाइएगा, ओपन। तो माइनस फोर से सिक्स हो गया, ओपन क्लोज्ड, माइनस टेन से टेन ओपन ओपन, जीरो से सेवन क्लोज्ड ओपन, और ये क्या हो गया, क्लोज क्लोज। क्लियर। चले क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, चलो सिक्स पे चलते हैं। अब इसमें क्या लिखा हुआ, इन सबको देखो, दोनों क्वेश्चन एक दूसरे का ना अपोजिट है। सर कैसे अपोजिट है? यहाँ पे ना क्या है, write the following set as interval, यहाँ पे मतलब इन सबको ना इंटरवल के फॉर्म में लिखा है। अब अगला क्वेश्चन जो है ना इंटरवल के फॉर्म में दिया हुआ है, उसको सेट, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। तो देखो पहला वाला है ना, माइनस थ्री से जीरो है ना लिखा हुआ, इसको चलो हम सेट ए मान लेते हैं, मान लिए, सिंपल है। देखो x such that x belongs to real number लिखो, देखो जैसे इस फॉर्म में लिखा हुआ है, x such that x belongs to real number, फिर एंड लिखो या कॉमा डालो, और कॉमा डाल दो, एक्स का वैल्यू कहाँ से कहाँ होगा, माइनस थ्री से जीरो तक, क्लोज इंटरवल लगेगा, मतलब इक्वल टू का साइन लगेगा नहीं, क्योंकि ओपन ओपन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आइए, सिक्स टू ट्वेल्व है, है ना, ट्वेल्व है, तो इसको हम बी मान लेते हैं और ये हो जाएगा x such that x belongs to R and comma लगाइए, एक्स जो होगा सिक्स से लेकर कहाँ तक होगा, ट्वेल्व तक, इक्वल टू इक्वल टू। चमका क्या, चमक गया, बिल्कुल सही बात। मैं चमक रहा हूँ क्या? हाँ चमक रहा हूँ मैं, है ना, मेरा कैमरामैन भी चमक रहा है, वो जान रहे हो क्या कर रहा है अभी, मस्त मैं पढ़ा रहा हूँ इधर, बढ़िया ये हेडफोन लगा हुआ है, गाने सुन रहा है, अपने धुन में है वो, है ना, और मैं उसको इशारा करूंगा फिर वो इधर देखेगा, अपने धुन में चल रहा है वो, ठीक है। अब देखो, अब मैं उसकी तरफ इशारा किया तब मेरी तरफ देखने लगा, वैसे वो पढ़ भी रहा है, कान में लगा अब क्या पढ़ता है वो जाने।
हंस रहा है देखो। चलो इसका क्या होगा बताओ, ये सी होगा, इसका हो जाएगा मेरे पास x belongs to x, आ, क्या क्या लिखूं मैं, belongs to real number, x such that x belongs to real number, और x जो होगा बच्चों छः से ग्रेटर होगा और ट्वेल्व के इक्वल होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? इतना इजी सा सवाल है ये। फिफ्थ में आ जाओ, ये क्या है, माइनस ट्वेंटी थ्री और फाइव है, तो इसको कैसे लिखेंगे बताओ? इसको मैं डी फॉर डॉली लिख लूँ, जी sir, x such that x belongs to R लिख लो, और जो x होगा हमारा ट्वेंटी थ्री से ग्रेटर और इक्वल और फाइव से छोटा। बोलो ये, ये मैं क्या बनाया यार, इसमें मैं आप देखना ना, साल भर आप पढ़ोगे ना मेरे से, आपको पता चल जाएगा आशुतोष सर को ना ये करली ब्रैकेट बनाने नहीं आता है, एक यही चीज़ नहीं आता है। अच्छा मेरे को ना ये जो एंड ऐसा वाला ना ये भी नहीं आता था बनाने। फिर एक स्टूडेंट जानते हो क्या सिखाता है, सर टू लिख दो और ऐसे कर दिया करो। टू मैं पहले पहले एस लिख देता था, ऐसे एंड को लिखता था, बट ये गलत है, एंड ऐसा होता है, ऐसा होता है। पहले फिर स्टूडेंट सिखाया टू लिखो और ऐसे क्रॉस डाला करो, है ना। वो स्टूडेंट अगर मेरा पुराना स्टूडेंट है, आज 2018 वगैरह मेरा स्टूडेंट था, तो वो सिखाया था, वो देख रहा होगा सोच रहा होगा बताओ सर मैं सीखा था उससे, फिर मैं धीरे धीरे फिर आ गया मुझे ऐसा। तो अब तुम लोग में से कोई है तो मुझे इस साइड, इस साइड तो बन जाता है करली ब्रैकेट, इस साइड नहीं बनता है, है ना, सिखा दो आप लोग में कोई। चलो क्वेश्चन ये भी हो गया पूरा। एक मिनट, माइनस ट्वेंटी थ्री है ना, तो यहाँ पे माइनस डालूँ, माइनस ट्वेंटी थ्री से फाइव, तो पहला हो गया, ठीक है, दूसरा हो गया ट्वेल्व है, तीसरा क्या था, सिक्स था ना, और चौथा क्या हो गया, माइनस। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब है what universal set would you propose, गलत मत सोचना, प्रपोज सर इसमें गलत क्या है, सही बात है, ये भी बात सही है। What universal sets you you propose for each of the following. अच्छा इसका यूनिवर्सल सेट क्या होगा, मैं बताया हूं, जिस भी कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है उससे रिलेटेड एक ऐसा सेट लो जो सबको, सारे उस कॉन्टेक्स्ट में जितने भी सेट है सबको ले आए। तो पहला वाला क्या कह रहा है, the set of right triangles. तो इसके लिए हम कह सकते हैं, इसके लिए यूनिवर्सल सेट मान लो for the set of right triangles, है ना, for the set of right triangles क्या क्या हो सकता है, set of all triangles, set of all triangles, triangles in a plane, है ना। आप या फिर ले सकते हो set of all triangles in a plane, या फिर आप ले सकते हो सेट ऑफ ऑल पॉलीगन, ये भी ले सकते हो, चलेगा, सेट ऑफ ऑल पॉलीगन्स। इसका भी राइट एंगल ट्रायंगल क्या है जानते हो, एक क्या है, सब सबसेट है। ये दोनों यूनिवर्सल सेट का काम कर सकता है इसके लिए। अगला क्या कह रहा है, set of isosceles triangle, same ले सकते हो, सेट ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल कह रहा है ना, सेम ले सकते हो। आप ले सकते हो सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स, है ना। सेकंड वाला क्या के लिए क्या ले सकते हैं, चलो यहीं लिख देता हूँ। इसके लिए क्या ले, ले सकते हैं यूनिवर्सल सेट, इसके लिए हो सकता है Set of all triangles in a plane, triangles in the same plane, in the same plane, ठीक है। या आप सेट ऑफ पॉलीगन भी ले सकते हो, दोनों सेम ही सवाल दे दिया जी, सेम ही टाइप का है ना। क्लियर, आगे बढ़े, चलो क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया, अब एट पे चलते हैं। एट क्या चीज़ है, देखें भाई साहब एट क्या चीज़ है। Given set this, this and this, which of the following may be considered as universal set for the three sets A B C. अच्छा अच्छा अच्छा, ओके, ऑप्शन वाला है ये। सेट ए दिया हुआ है, सेट बी दिया हुआ है और सेट सी दिया हुआ है, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग में भी, इन चार में से किसको ले सकते हैं consider as universal set for all. अच्छा एक बात बताओ, ये, ये तो बेवकूफ बना रहा है, फाइव तो होगा ही नहीं। अब एक ऐसा सेट देखो जिसमें जैसे वन में क्या है, ए वन टू थ्री आ गया, फोर भी आ गया, देखो वन भी आ गया है, टू भी है, थ्री भी है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन नहीं है, एट है, अच्छा जीरो भी है। तो मेरे ख्याल से आ, आ, देखो इसमें जीरो नहीं है ना, अपने पास यहाँ जीरो है, ये तो होगा नहीं, और इन दोनों में कोई होगा, इसमें एट नहीं है, इसमें एट नहीं है, और इसमें देखो जीरो से लेके टेन तक है, ये होगा, है ना। कौन सा होगा, थर्ड वाला होगा। आई बात समझ में? तो एक्सरसाइज 1.3 पूरा खत्म हो गया, क्लियर। चलो चीटिंग करके कर लिया होमवर्क, अब स्कूल में दिखाओगे, बहुत बढ़िया। तो चलो बच्चों पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप लिख लो, है ना, लिखो स्क्रीनशॉट लो तो, हम्म लिख लिए। चलिए तो बच्चों अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में सर क्या सिखाओगे आप? तो नेक्स्ट क्लास में क्या सिखाऊंगा मैं, हमारा 1.3 हो गया ना, अब हम लोग अगले क्लास में क्या सीखने वाले हैं, ऑपरेशन ऑन sets देखने वाले हैं, मतलब वेन डायग्राम के बारे में सीखने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट है सर, बार बार बताते हो, बार बार बताना भी चाहिए। रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, सबसेट के बारे में, और वेन डायग्राम मतलब ऑपरेशन ऑन sets के बारे में। वो हमारा मतलब इंपॉर्टेंट क्लास sets में तो और भी अच्छा इंपॉर्टेंट और, और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक अब स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, किसके साथ, वेन डायग्राम के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लो, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सब्सक्राइब कर लिया और लाइक कर लो वीडियो को, ठीक है। और हाँ अच्छे अच्छे कमेंट भी करो, ठीक है। चलो bye, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।